आवाज साफ आ रही है, ऑडियो क्लियर है, सब कुछ ओके है? कोई दिक्कत, परेशानी, समस्या, तकलीफ, प्रॉब्लम, कठिनाई, चिंता, दुख, व्यथा किसी भी प्रकार की कोई भी अगर आपके लिए टेंशन है तो कमेंट जरूर करें। सब कुछ ओके, रिपोर्ट ओके, शुरू करें क्लास। रेडी है सभी, तैयार हैं? प्रश्न स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, चलिए शुरू करते हैं क्लास। जल्दी जल्दी शेयर कर दीजिए। तो सबसे पहला प्रश्न स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर वन आपसे क्या पूछा गया है यहाँ पर, संविधान। अच्छा, आज मैं आपको बता दूं कि आज हम क्वेश्चन जो कवर कर रहे हैं ये संविधान से संबंधित प्रश्न हैं, तो आप इनको अच्छे से याद कर लीजिएगा क्योंकि ये प्रश्न जो है एग्जाम में आते हैं, इस टॉपिक से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। हम्म, चलिए, तो सबसे पहला प्रश्न स्क्रीन पर देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर आपसे पूछा गया, संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थीं? क्या उत्तर हो जाएगा? संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थीं? क्या उत्तर हो जाएगा? सबसे पहला प्रश्न है स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर वन आपसे क्या पूछा गया है, चलिए बतलाइए। संविधान सभा के द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में tiger prediction, Sandhya good evening, good evening, good evening. सभी को मेरी आवाज आ रही है? ऑडियो क्लियर है? ओके रिपोर्ट एकदम। तो संविधान सभा की बात हो रही है तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे और आठ अनुसूचियां थी, ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन, संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूची प्रश्न का सही उत्तर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय की अगर बात करें तो वर्तमान समय में भारतीय संविधान की गणना की दृष्टि से कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? वर्तमान समय में बात करें तो भारतीय संविधान की गणना की दृष्टि से कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? सही उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें।
चलिए ऑडियो सही है, क्लियर है। चलो सभी को साफ साफ दिखाई दे रहा है ना, ज्यादा छोटा तो नहीं लग रहा है ना? हम्म बतलाइए, वर्तमान समय में भारतीय संविधान की गणना की दृष्टि से कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 448 अनुच्छेद और 12 अनुसूचियां हैं। सही उत्तर है इस प्रश्न के लिए। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, वर्तमान भारतीय संविधान में धाराओं की कुल संख्या कितनी है? क्या उत्तर हो जाएगा? राइट आंसर क्या है? वर्तमान भारतीय संविधान में धाराओं की कुल संख्या कितनी है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा कुल धाराओं की संख्या कितनी है। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो कुल धारा वर्तमान संविधान में, तो राइट आंसर है तीन सौ पंचानवे धाराएं हैं। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा 394 धाराएं। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में यह अंकित है इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ होगा? बतलाइए संविधान के कौन से अनुच्छेद में यह बात कही गई है कि इंडिया अर्थात भारत एक, इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ होगा, यह बात कहां कही गई है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो अनुच्छेद कौन से? तो अनुच्छेद एक में यह बात कही गई है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, अनुच्छेद एक में यह बात कही गई है। Very well done champions, very well done. Next question है, संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए?
तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को जो है राज्यों का संघ कहा गया है। क्या कहा गया है? राज्यों का संघ कहा गया है। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान किन अनुच्छेद में नागरिकता संबंधी प्रावधान है? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिकता संबंधी प्रावधान है? राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिकता संबंधी प्रावधान है? राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? नागरिकता संबंधी प्रावधान कौन से अनुच्छेद में है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह तक नागरिकता संबंधी प्रावधान है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए सही उत्तर है। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। क्वेश्चन पूछा गया है, निम्न में से निम्न में से किस अनुच्छेदों द्वारा भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार निश्चित प्रदान करता है? भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार निश्चितता प्रदान करता है, कौन से अनुच्छेद में बात कही गई है ये? सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? ऑप्शन नंबर सही उत्तर क्या है? जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। राइट आंसर तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? राइट आंसर तो नागरिकों के मूल अधिकार को निश्चितता प्रदान करता है अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अनुच्छेद 12 से लेकर अनुच्छेद 35 तक मूल अधिकार की निश्चितता प्रदान करता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला प्रश्न आपके सामने है। आपसे पूछा गया है, नौकरी और शैक्षणिक संस्थाओं में समाज के कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार को संविधान का कौन सा अनुच्छेद अधिकार प्रदान करता है? केंद्र सरकार को संविधान का कौन सा अनुच्छेद अधिकार प्रदान करता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी करते चलें। राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? आपसे पूछा गया है नौकरी और शैक्षणिक संस्थाओं में समाज के कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार को संविधान का कौन सा अनुच्छेद अधिकार प्रदान करता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो यह है अनुच्छेद ऑप्शन नंबर 16 बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 16 यह अधिकार प्रदान करता है। राइट आंसर है प्रश्न का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, भारत के संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है और किसी भी रूप में इसके आचरण का निषेध करता है? राइट आंसर क्या? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? भारत के संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता के उन्मूलन को करता है और किसी भी रूप में आचरण के रूप में इसका निषेध करता है अस्पृश्यता? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 17, ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। Agni, Sandhya, very good. Next question है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यता निर्धारित करता है? राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन के योग्यता की योग्यता निर्धारित करता है। क्या उत्तर हो जाएगा? वीडियो को शेयर करते चलिए। भारत का संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएँ निर्धारित करता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करते चलें, वीडियो को लाइक शेयर भी करते चलें। क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न का? तो चलिए देख लेते हैं इस प्रश्न के लिए सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो यह अनुच्छेद है अनुच्छेद 57, ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, आपसे पूछा गया है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की गारंटी है? भाषण और अभिव्यक्ति के स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी मिलती है, तो यह कौन सा अनुच्छेद है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत भाषण और अभिव्यक्ति के स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी दी गई है? राइट आंसर क्या हो जाएगा?
वीडियो शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपसे क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं तो प्लीज उन सभी को अच्छे से रट लीजिए, क्योंकि आज के नहीं बने क्वेश्चन कल दिक्कत खड़ी कर सकते हैं। तो प्लीज उन सबको अच्छे से याद करते जाइए, है ना। राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो कौन सा अनुच्छेद आपको बोलने की, आपको अपने विचार प्रकट करने की, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता देता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा यह अनुच्छेद है 19, ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलिए। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा प्रेस की स्वतंत्रता जो है ये दी गई है 19 ए में, ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। 19 ए में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है। अगला प्रश्न है, मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलें, चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। तो बच्चों के शोषण से संबंधित अनुच्छेद जो है यह है अनुच्छेद 24, ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। चैंपियंस, वीडियो के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, अच्छे से याद कर लीजिए, आपका फायदा है, आपके लिए ही ये प्रश्न नंबर दिलाएंगे। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था की गई है? अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था इनमें से किसमें की गई है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? अल्पसंख्यकों के हितों की व्यवस्था इनमें से कौन से अनुच्छेद में की गई है? Vineet Bharti, good evening, good evening. जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए?
सही उत्तर क्या है, चलिए बतलाइए। चलिए देख लेते हैं इस प्रश्न के लिए सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो नागरिकों के अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था की गई है अनुच्छेद 29 में। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद 29। नेक्स्ट है, कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है? भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है किसके अंतर्गत? क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करते चलें। राइट आंसर क्या हो जाएगा? सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं। तो यह अनुच्छेद 32 है, ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अनुच्छेद 32 के अंतर्गत हमें यह जानकारी मिलती है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख मिलता है? भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख मिलता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए, चलिए बतलाइए। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए, किसमें मिलता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? वीडियो शेयर करते चलिए। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख मिलता है अनुच्छेद 36 से 51 तक। ऑप्शन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। जी हां, जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, भारतीय संविधान के अंतर्गत कल्याणकारी राज्य की अवधारणा किस अनुच्छेद में मिलती है? कल्याणकारी राज्य की अवधारणा कौन से अनुच्छेद में मिलती है? सही उत्तर क्या है? भारतीय संविधान के अंतर्गत कल्याणकारी राज्य की अवधारणा कौन से अनुच्छेद में मिलती है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? कल्याणकारी राज्य की अवधारणा कौन से अनुच्छेद में मिलती है? सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा कल्याणकारी राज्य की अवधारणा अनुच्छेद 39 में मिलती है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश देता है? राइट आंसर क्या है? राज्य सरकारों को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश कौन देता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। राइट आंसर क्या हो जाएगा?
हम्म सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 40, ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है अनुच्छेद 40, 40। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था? क्या उत्तर हो जाएगा? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? हम्म सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करें। कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था? राइट आंसर क्या है? तो मौलिक कर्तव्यों को इक्यावन ए के अंतर्गत जोड़ा गया था, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है? मौलिक कर्तव्यों की चर्चा कौन से अनुच्छेद में की गई है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? मौलिक कर्तव्यों की चर्चा कौन से अनुच्छेद में की गई है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन ऑन करते चलें, वीडियो को लाइक भी करते चलें। सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो मौलिक कर्तव्यों की व्याख्या जो है या चर्चा जो है इक्यावन ए में की गई है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी जिसका प्रयोग वह स्वयं या अपने अधिकारियों के लिए के द्वारा करेगा। मतलब ये कौन से अनुच्छेद में यह बात कही गई है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? कौन से अनुच्छेद में यह बात कही गई है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? कौन से अनुच्छेद में यह बात कही गई है? सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो अनुच्छेद 53 में यह बात कही गई है। ऑप्शन नंबर आर्टिकल 53 प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है, बतलाइए। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग इनमें से कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत चलाया जा सकता है? क्या उत्तर हो जाएगा?
राष्ट्रपति पर महाभियोग कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत चलाया जा सकता है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, ये महाभियोग जो है अनुच्छेद 61 के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। आर्टिकल 61 सही उत्तर है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न, संविधान के कौन से अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति के पद का प्रावधान है? संविधान के कौन से अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति के पद का प्रावधान है? वीडियो को शेयर करते चलो। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर करते चलना। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर करते चलना। राइट आंसर क्या हो जाएगा? हम्म तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर लोकसभा, सॉरी, उपराष्ट्रपति के प्रावधान, पद का प्रावधान नाइन ये किया गया है अनुच्छेद 63 में। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं? मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। अनुच्छेद का ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, एक ना एक क्वेश्चन इसमें से आएगा ही आएगा। मैं आपके लिए दो टॉपिक करा चुका हूं। एक मैंने आपके लिए नियुक्तियां करा दी थी और अवार्ड एंड ऑनर करा दिए थे, आज मैंने अनुच्छेद करा दिया। धीरे धीरे करके टॉपिक कंप्लीट कर दूंगा मैं, बाद में कोई ये नहीं बोलना कि सर हम आपके यहाँ पढ़ते थे तो आपने ये नहीं पढ़ाया था। हम पढ़ाते जा रहे हैं, अब तुम्हारी मर्जी है, तुम्हें याद करना है नहीं करना है, आप ज़्यादा समझदार हो। यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए मंत्री परिषद में ये सामूहिक रूप से किसके प्रति, तो राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 75 में ये बात कही गई है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा अनुच्छेद मंत्रिपरिषद के गठन के बारे में आधारभूत नियम निर्धारित करता है? क्या उत्तर हो?
तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? ऑप्शन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपसे पूछा गया संविधान का कौन सा अनुच्छेद मंत्रिपरिषद के गठन के बारे में आधारभूत नियम निर्धारित करता है, तो अनुच्छेद 75 यह जानकारी देता है। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। महान्यायवादी की नियुक्ति से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? क्या उत्तर हो जाएगा? राइट आंसर क्या है? हम्म आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? एक सेकंड रुकना। हम्म चलिए, तो हम हम पढ़ रहे थे कौन से क्वेश्चन पे थे, तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा आपका राज्यों के नीति निर्देशक तत्व हो गया। फिर उसके बाद में आपका हम्म महान्यायवादी, हम महान्यायवादी से संबंधित अनुच्छेद, अनुच्छेद छिहत्तर, सेवेंटी सिक्स कौन सा है? अनुच्छेद seventy six, option number C right answer है। कौन सा अनुच्छेद संसद के दोनों अधिवेशनों के बीच में छह माह के अंतराल की अनिवार्यता का उल्लेख करता है? चलिए बतलाइए, कौन सा अनुच्छेद है जो संविधान के दो सदनों की बैठक में छह माह का डिफरेंस रहता है उसके बारे में जानकारी देता है? कौन सा अनुच्छेद है वह बतलाइए। सही उत्तर क्या है?
कौन सा अनुच्छेद है ये? राइट आंसर क्या हो जाएगा? जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, ये अंतराल की व्याख्या अनुच्छेद 85 करता है। कौन करता है? अनुच्छेद 85, option number D right answer है। भारतीय राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा को भंग कर सकता है? लोकसभा को भंग कर सकता है राष्ट्रपति संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत? राइट आंसर क्या है? सब्सक्राइब करते चलिए चैनल पर, अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब जरूर करें। राइट आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा भंग कर सकता है? तो राष्ट्रपति जो है अनुच्छेद पिचासी के अंतर्गत लोकसभा को भंग कर सकता है, सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा संसद की संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है? संसद की संयुक्त बैठक का प्रावधान इनमें से किसके अंतर्गत किया गया है? कोई दिक्कत, परेशानी, समस्या, तकलीफ हो रही है किसी को क्वेश्चंस को लेकर? हाँ, सारे क्वेश्चन आपसे बन जाएँ, ऐसे क्वेश्चन रोज रोज तो कराएँगे नहीं, कभी कभी कुछ ऐसा भी कराएँगे जो आपसे नहीं बने या उनमें से कुछ बने आपसे, तो उसको क्या पॉजिटिव वे में लो, है ना। तो अगर ये प्रश्न ज्यादा लोगों से नहीं बन रहे हैं तो घबराओ मत, सीख लो। आपको ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं क्योंकि ये प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस हैं, कहीं ना कहीं कभी ना कभी पूछे जाएँगे ही। राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 108 में ये बात कही गई है। अगला प्रश्न है, लोकसभा एवं राज्यसभा की संयुक्त बैठक की अधिवेशन के विषय में प्रावधान कौन से अनुच्छेद में किया गया है? क्या उत्तर हो जाएगा? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा अधिवेशन की संयुक्त अधिवेशन के विषय में प्रावधान संविधान के कौन से अनुच्छेद में है? तो ये अनुच्छेद 108 में है। किसमें? अनुच्छेद 108, option number B. Next question है, संविधान के कौन से अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? धन विधेयक की परिभाषा कौन से अनुच्छेद में दी गई है? क्या उत्तर हो जाएगा? विनीत, संध्या, धन विधेयक की परिभाषा कौन से अनुच्छेद में दी गई है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करते चलिए। तो धन विधेयक की परिभाषा जो है अनुच्छेद 110 में दी गई है, option number C. Next question है, अगला प्रश्न, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत में संचित कोष से संबंधित है? संचित कोष, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत में संचित कोष से संबंधित है? क्या उत्तर हो जाएगा? अपने अपने दोस्तों को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब भी करते चलें। राइट आंसर क्या हो जाएगा? संचित कोष, संचित निधि, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा भारत की संचित निधि से संबंधित अनुच्छेद 12, 29, 146 3, 148 6, उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। संचित निधि, संचित निधि आपको पता है ना, पेमेंट संचित कोष से होती है, जो पैसा जमा करके रखते हैं। जैसे मान के चलो एक छोटा सा एग्जाम्पल है, आपका घर है और आप घर चलाने वाले पैसों में से थोड़ा बहुत पैसा अपनी गुल्लक में जमा करके रखते हो, जो विशेष लोगों द्वारा उपयोग किया जा सकता है विशेष समय में, संचित निधि जिसको बोलते हैं। राष्ट्रपति का वेतन हुआ या किसी प्रकार का कोई काम हुआ जो करना जरूरी है और पैसों की जरूरत है, तो उस पैसे में से निकाल के वो काम कर सकते हैं, तो वो संचित कोष, संचित निधि होती है। तो ये सभी जो है संचित कोष से संबंधित है। राइट आंसर, नाम से ही पता चलता है संचित करना मतलब बचा करके रखना। हर विभाग का एक, एक ऐसा डिपार्टमेंट होता है जो उस विभाग की कमाई का कुछ हिस्सा उस संचित निधि में रखता है और सभी विभागों के वो छोटे-छोटे से हिस्से मिलकर एक बड़ी निधि बनाते हैं, जो पैसा एक प्रकार से गुल्लक की तरह प्रयोग होता है ना, जरूरत पड़ने पर उसमें से निकाल के उपयोग कर सकते हैं, फिर जितना लिया उतना उसमें डाल दो। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारतीय संविधान निम्न में से कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति में अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है? क्या उत्तर हो जाएगा? राष्ट्रपति में अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है, कौन सा अनुच्छेद है ये? सही उत्तर क्या हो जाएगा? वीडियो को शेयर करते चलिए, जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करते चलिए। आज आप क्लास में पढ़ रहे हैं संविधान के अनुच्छेद से संबंधित प्रश्न, और ये प्रश्न कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछे हुए हैं, इसीलिए एमसीक्यू, एमसीक्यू फॉर्मेट में बने हैं ये, है ना। तो ये फॉर्मेट के क्वेश्चन एग्जाम में सेम टू सेम उठ के आ सकते हैं, तो याद कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं। यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? आपसे क्या पूछा गया है? आपसे पूछा गया है संविधान में उनमें से कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति में अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है? तो अनुच्छेद 123 राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाने का प्रावधान है? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाने का प्रावधान कौन से अनुच्छेद में मिलता है? क्या उत्तर हो जाएगा? वीडियो शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो शेयर किया करें जिससे और भी दोस्त जुड़ सकें, और भी दोस्त जुड़ सकें। इसके लिए वीडियो को शेयर किया करिए ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को जुड़ने के लिए। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर आर्टिकल कौन सा है? तो महाभियोग चलाने से संबंधित ये आर्टिकल है 124, ऑप्शन नंबर सी। राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत परामर्श ले सकता है? राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश से परामर्श लेता है ना किसी काम को करने के लिए, कोई विशेष काम हो तो वो भी अनुच्छेद में बतलाया गया है कि इस अनुच्छेद के अंतर्गत आप सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश से कोई भी काम करने से पहले परामर्श ले सकते हैं। मतलब संविधान में हर काम करने का एक अनुच्छेद है, एक आर्टिकल है, एक संख्या है, एक नंबर है। कोई भी काम बिना संविधान के किसी भी एक नंबर की जानकारी के विरुद्ध नहीं कर सकते हैं। अगर राष्ट्रपति बीच में से उठ के जाता भी है तो भी कोई ना कोई अनुच्छेद है जो ये कहता है। प्रधानमंत्री चल रहे अधिवेशन को छोड़कर जा सकता है तो भी किसी न किसी अनुच्छेद में बात होगी। कोई भी मंत्री किसी भी समय खड़ा होकर अगर कुछ पूछ सकता है तो भी अनुच्छेद में बात होगी। किसी भी प्रकार से अगर संविधान का उल्लंघन होता है एक पॉइंट से भी, तो संविधान के उल्लंघन पर सामने वाले को बहुत ही ज्यादा हानि का सामना उठाना पड़ सकता है। इसीलिए जो भी काम हो रहा है हर काम के लिए एक अनुच्छेद बना है, इसीलिए व्यक्ति उस काम को कर पा रहा है। अगला प्रश्न है, तो यहां पर 143 के अंतर्गत सलाह ले सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपसे पूछा गया है, सर्वोच्च न्यायालय अपने द्वारा सुनाए गए किसी भी निर्णय को खुद पुनरावलोकन के लिए ले सकता है कि भैया हमने बोला था कि कल तुम्हारे लिए ये करना है, नहीं नहीं, हो सकता है कि हमसे कुछ गलती हुई हो, हम अपना निर्णय दो मिनट के लिए रोकते हैं और हम देखते हैं कि हमने जो तुमसे बोला था वो सही बोला है कि नहीं बोला। तो अपना निर्णय दोबारा से पुनरावलोकन कर सकता है। यह भी अनुच्छेद में कहा गया है कि बोलते हैं ना, एक बार सोच लो, समझ लो, फिर बताना। तो वैसे ही संविधान राष्ट्र न्यायाधीशों से बोलता है कि एक बार फिर से अपने फैसले सुनना है तो सुन लो, फिर दे देना फैसला। तो न्यायाधीश अपने फैसलों पर पुनरावलोकन कर सकता है। कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत? अनुच्छेद 137 के अंतर्गत, 137 के अंतर्गत। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, संविधान के निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद में यह व्यवस्था की गई है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा निश्चित विधि भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर सभी न्यायालयों पर आबद्ध कर होगी? मतलब सर्वोच्च न्यायालय ने जो बना दिया वो राज्य के अंतर्गत कोई भी न्यायालय है सब पर वो नियम लागू होगा, ये भी किसी न किसी अनुच्छेद में कहा गया है। उच्चतम न्यायालय अगर कोई भी विधि बना देता है, नियम बना देता है, तो वो राज्य के भीतर के सभी न्यायालय उसका पालन करेंगे। ये कौन से अनुच्छेद में है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका रिवीजन होगा आपका तीन तारीख की शाम को साढ़े छह बजे वाली क्लास में। आज की क्लास का रिवीजन होगा तीन तारीख की शाम को साढ़े छह बजे वाली क्लास में। हाँ, सही उत्तर क्या है चलिए देख लेते हैं इस प्रश्न के लिए सही उत्तर। तो राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 141 में यह बात हुई है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें। भारतीय संविधान में सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय को न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्रदान की गई है। कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत? कि सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों अपने कोई भी फैसले को दोबारा सोच समझ सकते हैं। कौन से अनुच्छेद में उन्हें यह शक्ति प्रदान की गई है? राइट आंसर क्या है? वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें। सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? कौन सा अनुच्छेद यह जानकारी देता है? सही उत्तर क्या है चलिए बतलाइए। Right answer, very well done ji, very well done. चलिए देख लेते हैं इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो यह अनुच्छेद कौन सा अनुच्छेद है? तो राज्यों को और सर्वोच्च न्यायालय अनुच्छेद 32 के अंतर्गत 32, आर्टिकल नंबर 32 के अंतर्गत दोबारा से सोच सकते हैं अपने फैसलों में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अधीनस्थ न्यायालय या जिला न्यायालय का प्रावधान किया गया है? मतलब एक मेन होगा, उसके अंडर में और भी होंगे, तो ये अधीनस्थ हो गए। अधीनस्थ न्यायालय, जिला न्यायालय, मेन न्यायालय के अंतर्गत होते हैं। कौन से अनुच्छेद में ये कहा गया है कि एक मेन होगा और फिर उसके नीचे बहुत सारे होंगे न्यायालय? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? शेयर करते चलिए वीडियो की लिंक। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें। कौन से अनुच्छेद में यह बात कही गई है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? हम्म, सही उत्तर क्या है? चलिए देख लेते हैं इस प्रश्न के लिए। सही उत्तर हो जाएगा ये अनुच्छेद 233 में बात कही गई है कि एक मेन होगा और फिर उसके नीचे और भी होंगे। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक प्रावधानों की संघीय संसद राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों कानूनों का प्राथमिकता प्रदान करती है? मतलब संघ, राज्य या जो भी आ, आ, संसद है वो जो भी नियम बनाए तो उनका पालन करना है। कौन से अनुच्छेद में ये बात कही है कि अगर सरकार नियम बनाती है, संसद नियम बनाती है, राज्य नियम बनाता है, केंद्र नियम बनाता है तो उसका सबको पालन करना है। कौन से अनुच्छेद में ये बात कही गई है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? हाँ जी, वेरी वेल डन जी, वेरी वेल डन। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा ये अनुच्छेद 245 में बात कही गई है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। Any problem? No problem, keep it up, good going. सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? हाँ जी, नेक्स्ट है, कौन से अनुच्छेद के तहत अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास में हैं? इनमें से कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत अवशिष्ट शक्तियां जो हैं केंद्र के पास में हैं? क्या उत्तर हो जाएगा? अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास में हैं, कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत? राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 248 के अंतर्गत अपशिष्ट शक्तियां जो हैं वह केंद्र के पास में हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, राज्यों के द्वारा प्रार्थना करने पर भारत की संसद उन राज्यों के लिए अनुच्छेद के अंतर्गत कानून बना सकती है। कौन से अनुच्छेद में यह बोला है कि कोई राज्य अगर ये चाहे कि संसद हमारे पर्टिकुलर राज्य के लिए कोई एक अलग से कानून बना दे, कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत ये बात होती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? चलिए बतलाइए। हम्म, सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करते चलें। राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वेरी वेल डन जी, वेरी वेल डन। हम्म, सोचिए समझिए, आंसर दीजिए।
हाँ जी, राइट आंसर क्या है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, कानून बनाने के बारे में बात हो रही है तो आपसे यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा कोई भी राज्य संसद के संसद से बोलकर अपने लिए स्पेशल कानून बनवा सकता है अनुच्छेद दो सौ बावन के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्न में से कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के विषय में संबंधित विधि यानी कि नियम बनाने की शक्ति प्रदान करता है? संसद राज्य सूची के अंतर्गत आने वाले कार्यों के संबंध में नियम बना सकती है। कौन सा अनुच्छेद ये बोलता है कि संसद को राज्य सूची के अंतर्गत आने वाले सभी कामों में नियम बना दे? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? चलिए बतलाइए, सोचिए समझिए, आंसर दीजिए। हाँ जी, राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? वेरी वेल डन जी, very well done, keep it up, good going. Yes yes yes, right right right, answer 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 क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा? हम्म, चलिए देखते हैं इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा। हाँ जी, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए, संसद के लिए क्या पूछा गया है? हम्म, तो ऑप्शन नंबर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए अनुच्छेद 249। क्या हो जाएगा? आर्टिकल 249 डी प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट है अगला प्रश्न, देखिए स्क्रीन पर क्वेश्चन आंसर दीजिए। संसद के अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को लागू करने का निर्माण, मतलब संसद में मान के चलो देश, अब भारत देश ने किसी देश के साथ में कोई समझौता कर लिया, अब उसको वो समझौता लागू करना है, उसके नियम लागू करना है अपने देश में, तो कौन से नियम के अंतर्गत ये कर सकती है संसद भारत की? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए, चलिए बतलाइए। कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय समझौते देश में लागू हो सकते हैं? सही उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए, चलिए बतलाइए। राइट आंसर सोचिए समझिए आंसर दीजिए, जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? वेरी वेल डन जी, very well done, keep it up, good going. तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? हम्म, तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, ये नियम होता है अनुच्छेद दो सौ तिरपन के अंतर्गत, ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद दो सौ तिरपन। वीडियो शेयर भी करते चला करो और भी दोस्तों को जोड़ा करो, मेहनत हम करते हैं, आप लोग का सहयोग नहीं होगा तो कैसे होगा बताइए। वीडियो शेयर करिए, रोज कम से कम स्टूडेंट की संख्या बढ़े, आप अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें। केंद्र राज्य के प्रशासनिक संबंध भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत चलते हैं? केंद्र और राज्यों के प्रशासनिक संबंध भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत करते हैं? क्या उत्तर हो जाएगा? शेयर करते चलिए, वीडियो को लाइक करते चलिए। सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? वेरी वेल डन जी, very well done, keep it up, good going. Right answer क्या है? बहुत अच्छे, सही उत्तर क्या हो जाएगा? हम्म right answer, very well done ji, very well done, keep it up, good going. चलिए देख लेते हैं इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो राज्य और केंद्र के प्रशासनिक संबंध भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद दो सौ छप्पन से दो सौ तिरसठ, ऑप्शन नंबर ए। क्या बात है संध्या, तुमसे तो क्वेश्चन आंसर बन रहे हैं। संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्र सरकार राज्य सरकार को निर्देश दे सकती है? केंद्र सरकार राज्य सरकार को निर्देश दे सकती है कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत? क्या उत्तर हो जाएगा? राइट आंसर क्या है? कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्र सरकार राज्य सरकार को निर्देश दे सकती है? राइट आंसर क्या है? चलिए बतलाइए। हाँ जी, शेयर करते चलिए वीडियो को। केंद्र सरकार राज्य सरकार को निर्देश दे सकती है कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? अनुच्छेद दो सौ छप्पन के अंतर्गत, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। अंतरराज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत किया जाता है? क्या उत्तर हो जाएगा? चलिए बतलाइए। शेयर करते चलिए वीडियो को। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? हाँ जी, सही उत्तर क्या हो जाएगा? अंतरराज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो ऑप्शन नंबर सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के अंतर्गत। राइट आंसर है। जिस जिसका भी गलत हो रहा है सही करते जाइए। अरे नहीं नहीं, आपकी मेहनत है, हाँ आपकी मेहनत है, हमारा आशीर्वाद तभी काम करेगा जब आप मेहनत करोगे। भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है?
वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत? क्या हो जाएगा बतलाइए। वित्त आयोग के गठन का प्रावधान कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो वित्त आयोग के गठन का प्रावधान अनुच्छेद 280 के अंतर्गत है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, संपत्ति का अधिकार संवैधानिक अधिकार है। कौन से संपत्ति का अधिकार पहले किसमें था? इनमें से कौन से अनुच्छेद में संपत्ति का अधिकार था? राइट आंसर क्या है? वीडियो शेयर करते चलो, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करते चलो। नहीं बन रहे हैं क्वेश्चन के आंसर तो टेंशन ना लेना। तीन तारीख को शाम को साढ़े छह बजे फिर से क्लास रिवीजन होगा। यहां पर सही उत्तर हो जाएगा संपत्ति का अधिकार जो है 300 क में है। किसमें? ऑप्शन नंबर डी। भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में नैसर्गिक न्याय के प्रसिद्ध सिद्धांत सुनवाई का अधिकार, सुनवाई का अधिकार इनमें से कौन से अनुच्छेद में मिलता है? राइट आंसर क्या है? किसी की समस्या की सुनवाई का अधिकार कौन से अनुच्छेद में मिलता है? क्या उत्तर हो जाएगा? किसी की समस्या की सुनवाई का अधिकार कौन से अनुच्छेद में मिलता है? राइट आंसर क्या है? वीडियो शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? हम्म, सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? बहुत अच्छे जी, बहुत अच्छे। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा सुनवाई का अधिकार जो है 311 अनुच्छेद के अंतर्गत होता है। ऑप्शन नंबर अनुच्छेद 311। नेक्स्ट है तो डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नई अखिल भारतीय सेवाओं की प्रस्थापना इनमें से कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत होती है? चलिए बतलाइए। नई अखिल भारतीय सेवाओं की स्थापना क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? चलिए बतलाइए। शेयर करते जाइए, चैनल पर नए हैं तो सभी अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें। हम्म, वीडियो शेयर जरूर करें। राइट आंसर क्या हो जाएगा? नई अखिल भारतीय सेवाओं की बात इनमें से कौन से अनुच्छेद में है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो नई अखिल भारतीय सेवाओं की बात जो है यह अनुच्छेद 312 बी राइट आंसर है। संविधान के कौन से अनुच्छेद के द्वारा लोक सेवाओं का संरक्षण प्रदान किया गया है? लोक सेवाओं को संरक्षण कौन से अनुच्छेद के द्वारा प्रदान किया गया है? राइट आंसर क्या है? वीडियो को शेयर करते चलिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? हाँ जी, चलिए देखते हैं इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा। वेरी वेल डन। जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करते चलिएगा। तो लोक सेवाओं के बारे में बात हो रही है तो अनुच्छेद 311 में यह बात कही गई है संरक्षण की। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान है, क्या उत्तर हो जाएगा? लोक सेवा आयोग का प्रावधान, राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलिए। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करते चलें। राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो ये अनुच्छेद गठन का प्रावधान जो है लोक क्या है, लोक और संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान अनुच्छेद 315 में है, ऑप्शन नंबर डी। संविधान का अनुच्छेद 312 किससे संबंधित है? संविधान का अनुच्छेद 312 जो है यह किससे संबंधित है? क्या उत्तर हो जाएगा? तो संविधान का अनुच्छेद 312 जो है यह अखिल भारतीय सेवाओं से संबंधित है, option number A right answer है। संघ लोक सेवा आयोग के कार्यों का उल्लेख किस अनुच्छेद के अंतर्गत मिलता है? संघ लोक सेवा आयोग के कार्यों का उल्लेख कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत मिलता है? क्या उत्तर हो जाएगा? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा ये कार्यों का उल्लेख जो है यह मिलता है अनुच्छेद 320 के अंतर्गत, option number A. Next question है, अगला प्रश्न, भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है? निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान, क्या उत्तर हो जाएगा? निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान, क्या उत्तर है इस प्रश्न के लिए? निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान कौन से अनुच्छेद में है?
चलिए देख लेते हैं इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान जो है यह अनुच्छेद 324 में है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करते जाएं। लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के प्रतिनिधित्व के लिए प्रावधान कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? एंग्लो इंडियन के लिए राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत था एंग्लो इंडियन? कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत था? सही उत्तर क्या हो जाएगा? वीडियो शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो एंग्लो इंडियन जो है यह अनुच्छेद 331 ऑप्शन नंबर ए। अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग गठित करने का प्रावधान कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? राष्ट्रीय आयोग गठित करने का प्रावधान क्या उत्तर हो जाएगा? सही उत्तर क्या है? राइट आंसर, तो राष्ट्रीय आयोग गठित करने का प्रावधान ये है अनुच्छेद 338 ए और अनुच्छेद 338 ऑप्शन नंबर ए। संविधान के लिए अनुच्छेद कौन सा है जिसके अंतर्गत हिंदी को राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है? हिंदी को राजभाषा का दर्जा कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत प्रदान किया गया है? राइट आंसर क्या है? हिंदी को राजभाषा का दर्जा कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत प्रदान किया गया है? राइट आंसर क्या है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 343 ए, ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। संघ की राजभाषा हिंदी देवनागरी लिपि में होगी, ये किसमें कहा गया है बतलाइए। संघ की राजभाषा हिंदी देवनागरी लिपि में होगी, यह कौन से अनुच्छेद में कहा गया है? राइट आंसर क्या है? सही उत्तर वीडियो को शेयर करते चलिए। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 343 में यह बात कही गई है। संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देशक निर्देश दिए गए हैं? हिंदी भाषा में विकास के लिए निर्देश कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत दिए गए हैं? क्या उत्तर हो जाएगा? तो अनुच्छेद 300 कौन से अंतर्गत विकास के लिए निर्देश, तो विकास के लिए भी निर्देश 343।
बाहरी आक्रमण अथवा सशस्त्र विद्रोह के कारण भारत में राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है। कौन से अनुच्छेद में यह बात कही गई है? वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करते चलें, बेल आइकन ऑन कर लीजिए, अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें। राइट आंसर क्या है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ बावन, option number A right answer है। संविधान के कौन से अनुच्छेद के तहत राज्यों में संवैधानिक तंत्र विफल होने पर राष्ट्रपति शासन लागू हो सकता है? सही उत्तर क्या है? राष्ट्रपति शासन लागू हो सकता है विफल होने पर तंत्र, तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान के कौन से अनुच्छेद के आधार पर वित्तीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति करता है? क्या उत्तर हो जाएगा? वित्तीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति किसके अंतर्गत करता है? तो अनुच्छेद 360 के अंतर्गत करता है। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा 360। आज के क्वेश्चन आपके हिसाब से थोड़े से कठिन थे, लेकिन मेरे हिसाब से ये टॉपिक एग्जाम के लिए 100% इंपॉर्टेंट है। इनको अच्छे से पढ़ लेना, याद कर लेना, समझ लेना, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है ये ज़रूर आएंगे ही आएंगे, है ना। ये जो प्रश्न है ये ज़रूर आएगा ही आएगा, hundred and hundred and one percent है, क्योंकि जो आज आपने संविधान से रिलेटेड क्वेश्चन किए हैं, टॉपिक ये जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इससे संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं, पूछे जाते हैं और प्रैक्टिस ना होने की वजह से गलत होते हैं। तो आप अगर आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे आप रोज की क्लास में टाइम से आ सकें, है ना। रोज की क्लास में टाइम से आप आ सकें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का जुड़ने के लिए। जो भी चैनल पर आ रहे हैं आज नए हैं।